सो हे वाट्सप गाईज लेके आचुक आप लोग के लिए काफी इंपोर्टेंट वीडियो रिगार्डिंग आपकी Google Cloud Innovators Program के बारे में तो जिनको भी नहीं पता है इस इनोवेटर्स प्रोग्राम पर अल्रेडी मैं एक बार वीडियो कवर कर चुक हूँ इक बार शो कर देता हूं तो यारी प्लेलिस्ट है अभी मैंने इस वीडियो को अप्लोड कर था 26 जून को जिसमें आपने बताया थे कि एक स्कॉलर्शिप इवेंट है Google की तरफ से जिसके एडिशन जो है एक बार पहले भी आ चुक है इस बार भी आया था और इसके बाद भी इस वाले यर में एक और बार आएगा तो जो लोग इस वाले यर में याली वीडियो चेक आउट करी थी उन लोगोंने अपलाया कर रहा था उनके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है Google Cloud Innovators की तरव से एक mail आ चुका है क्या अपडेट है आपको क्या क्या करना है क्या क्या चीजे माइंड में रखनी सब चीजों के बारे माम बात करने होले तो वीडियो को पूरी देखना बिल्कुरी स्किप मत करना वीडियो स्टाट करने चाहे पहले तो यह तीन इंप्ड चीजों के लिए हेल्प करेगा एस वेल एस फाइनली बीट है कि टीम ने इस बार मैं नहीं इस चैनल पर हमारी टीम वीडियो बनाएगी तो इसके उपर आपको जो है सारी प्लेस्मेंट अपटेटीज देखने को मिलती रहेगी जैसे भारत पर ही कल हमने वीडियो क्योंकि यह मैनेज कर रहे हमारी टीम के लोग तो इसको जरूर चेक आउट कर लेना अब चलते है पने वीडियो के ऊपर तो जैसा कि आप सभी लोगों पता है Google Cloud Innovators के उपर हम आपलाई कर चुक है जिनने नहीं देखिए दो चेक आउट इस वीडियो ठीक है एंड इनके ल now that you are secure your spot in get certified edition 3 here here are a few important details to know ठीक है तो कुछ important details इनने बताईगे इसके वरे हम बात कर लेते तो यह congratulations बोले है सबसे पहले है आपको कि आपने जो एक seat को secure कर लिया है इनके edition 3 Google innovators program get certified program बैसी के लिए हम इसे बोल सकते है so आप लोग इनसे क्या expect कर सकते हो upcoming weeks में उसके वरे में बात करते है तो सबसे पहले तो आपने secure कर ली अपनी certification के लिए seat and उसके लिए आपको congratulations कह रहे है और बहुत जल्दी इनके management team आपसे contact करेगी for the next step so उसके लिए आपको wait करना इस particular program के mail के लिए as well as आपको date safe कर लेनी है date safe कर लेनी है addition 3 के लिए जो start होने वाल है August 19 से और चलेगा August 26 तक depending upon your region you will be added to half or full day opening classes that week or the following okay so आपको जो एक full or half day की classes भी बिठाया जाएगा इसमें आपको बताया जाएगा क्या कैसे prepare करना है क्या के सीज़े करनी क्या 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 लर्निंग resources है उसके बाद 7 दे के पहले आपको जो है program kick-off session होगा इसके इंदर आपको एक invitation बेज़ जाएगा on your business email id और आपक को note कर सको और आपको साही चीज़े पताई जी जाएगी एक चीज़ का धाम दख में कोई भी recorded sessions आपको नहीं मिलने वाले होगे and attendance यहाँ पर strongly recommended है क्योंकि यही आपको qualify करवाएगी stage 2 के अंदर अभी stage 2 के है इसके और हम बात करते हैं उससे पहले कुछ और important points है तो आपको जो है आपके message और जो भी mails होंगे वो August 12 के बाद मिलना start होंगे कुछ इस permit में तो आपको कुछ यह given mail id एक गोल की तरफ से यहां से आपको mail receive होना start होंगे due to security zone मैंने इसको hide कर दे हैं वरना कुछ ज्यादा शाने लोग इनको mail करेंगे इस particular email address पर तो यह hide है और यह आपके spam में junk folders में आ सकते हैं बात करते हैं आपका जो program kick off session रहेगा वो आपकी stage 1 रहेगी इस particular program की जिसमें आपको attendance देना कंपल सरी मतलब आपको attend करना कंपल सरी उसके बाद आप stage 2 के लिए qualify करोगे तो बात कर लेते हैं if you qualify for the stage 2 you will be provided 10 week of access to google skill boot on demand credits मतलब आपको जो है google skill boots के credits provide कर ज necessary आपके learning path के लिए उसे आप access कर सकते हो ठीक है आप इसको start कर सकते हैं और 10 weeks के बाद आपको जो है अगर आपको कुछ रह जाता है तो आपको additional cost भी provide करी जाएगी ठीक है उसके बाद आप जो है earn करोगे certification exam voucher by completing specific number of skill badges अब skill badges के solution already हमारे youtube channel पे अवेलेबल रहते हैं आप चा आपको complete करी जाएगी ठीक है एन उसके बाद अगर आप commitment दिखाते बच्चे से तो आप additionally automatically edit कर जाओगे for coherent for exam review session ठीक है मतले इसके बाद आपका exam review session होगा इसमें आपको paper के बारे में बताया जाएगे किस ने के paper होते है कैसे पूछे जाती है questions कैसे आप उसको एक run में clear कर सक करते हो ठीक है एन उसके बाद इन ले बोले है congratulations या आपको बहुत जादा excited है आपके kick-off certifications जनी के लिए या आपको जल्दी देखेंगे and अगर आपके में में कुछ भी questions है तो इनको FEQ sections को explore कर सकते हो and that's all about this particular email ठीक है तो मैंने पूरी process बता दी कि कैसे क्या चलने आपको कर करना है तो I hope आपको समझ में आया होगा अगर वीडियो चलेगी है तो वीडियो को like करके comment में बताना as well as अगर आपने job देखो चैनल सब्सक्राइब कर देना क्योंकि इसमें आपको placement opportunities मिलती रहेगी as well as algorithm code कर चेक आउट करना learning resources के लिए and BT के सब्सक्राइब कर देना ऐसा ह काफी amazing amazing contents के लिए see you in next video till then take care good bye